हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे एक नए प्रोडक्ट के बारे में, जो प्रोडक्ट है वेबसाइट टू एंड्रॉयड एप्लीकेशन। दोस्तों, हमारी company website to Android application बनाती है। इस एप्लीकेशन के बारे में आपको डिटेल्स में इस वीडियो में कवर किया जाएगा और किस तरह से आप इसको सेल करेंगे और यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं, इस वीडियो में हम देखेंगे। तो सबसे पहले एंड्रॉयड एप्लीकेशन तो आपको पता है कि एंड्रॉयड प्ले स्टोर पर होता है, वहाँ से हम मोबाइल में यूज़ करते हैं। आपने आपके मोबाइल में जितने सारे एप्लीकेशन है वो सब तो प्ले स्टोर से हम डाउनलोड करते हैं। उसी टाइप से जो भी बिजनेसेस रहेंगे उनका जो वेबसाइट है ऑलरेडी, उस वेबसाइट को एंड्रॉयड एप्लीकेशन में कन्वर्ट किया जाएगा। उसका एक प्रोसेस होता है, उसी प्रोडक्ट को हम सेल करने वाले कस्टमर्स को, जिसका वेबसाइट ऑलरेडी है उसके लिए ही ये एप्लीकेशन है, उसके लिए ही ये प्रोसेस रहेगा, ये प्रोडक्ट रहेगा। तो डिटेल में जानते हैं तो ये प्रोडक्ट जो रहेगा, तो ये इनका जो एप्लीकेशन है हम गूगल प्ले स्टोर पर लिस्ट करके देंगे और लिस्ट करके देंगे तो कोई भी उसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकता है। और उनका जो वेबसाइट रहेगा, जो बिज़नेस का नाम है, उसी नाम से गूगल प्ले स्टोर पर ये आएगा। और इसको बनाने के लिए और प्ले स्टोर पर आने के लिए कम से कम सेवन डे का टाइम लगेगा। सेवन डे में इसका एप्लीकेशन बन जाएगा और प्ले स्टोर पर लाइव हो जाएगा। उसके बाद में किस तरह से प्ले स्टोर पर आते हैं, इसके मैंने कुछ सैम्पल्स बनाए हैं यहाँ पर आपको दिखाने के लिए। यहाँ पर सब परचेस कंपनी की तरफ से ये एप्लीकेशंस है और उसका डिटेल में ये डिटेल में दिख रहा है आपको यहाँ पर एक था वननेस का। तो इस तरह से एंड्रॉयड एप्लीकेशन होता है, यहाँ से हम उसको इंस्टॉल कर लेते हैं। उसके बाद में इसका जो कॉस्ट रहेगा वो रहेगा दो हज़ार रुपये, टू थाउजेंड रुपीज़ इसका कॉस्ट रहेगा। वन ईयर के लिए रहेगा। नेक्स्ट ईयर फिर से उनको रिन्यू करना पड़ेगा, रिन्यूअल चार्जेस भी दो हज़ार ही रहेंगे। और शुरू में उनको जब एप्लीकेशन का काम आ, यानी कि उनको करना है तो शुरू में ही उनको दो हज़ार पे करना है कंपनी के अकाउंट में। जैसे पेमेंट आ जाएगा उसके बाद उनका एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाना स्टार्ट किया जाएगा। और जो भी टेलीकॉलर इसको सेल करेंगे तो उसके लिए टेलीकॉलर को कमीशन दिया जाएगा फोर हंड्रेड रुपीज़ पर सेल पर। आपको दो हज़ार रुपये से क्लाइंट्स को सेल करना है और आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ कमीशन दिया जाएगा पर सेल पर। यानी कि दिन में आप दो या तीन एप्लीकेशन आराम से उसको सेल कर सकते हैं। हमारे तरफ से आपको डेटा दिया जाएगा कस्टमर का, उस डेटा के ऊपर आप कॉलिंग कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन को आप सेल कर सकते हैं। Thank you.